आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
नमस्कार दोस्तों, तो हमारा प्रश्न है, सर्वाधिक शोर व धुआँ कहाँ पर होता है? तो आपके जो विकल्प हैं वो है, पहला विकल्प है कारखाने के पास, दूसरा विकल्प है राजमार्ग पर, तीसरा विकल्प है सड़क पर और चौथा विकल्प है भट्टी के पास। ठीक है, तो देखो सबसे पहला विकल्प देखते हैं कारखाने के पास। ठीक है, तो अगर हम कारखाने की बात करें तो कारखाना जो है, यहाँ जो फैक्ट्री होती है, कारखाने होते हैं, तो यहाँ से नंबर एक शोर बहुत ज़्यादा होता है। ठीक है, तो जिस स्थान पर कारखाना होगा वहाँ पर शोर सबसे ज़्यादा होता है, बहुत ज़्यादा ज़ोर से फैक्ट्री की आवाज़ आती है। और अगर किसी जगह पर काफ़ी ज़्यादा कारखाने या फैक्ट्रीज होंगे तो हम, तो वहाँ पर जो है नॉइज़ पॉल्यूशन जो होता है, ध्वनि प्रदूषण भी सबसे काफ़ी ज़्यादा होता है। ठीक है, दूसरा, क्योंकि कारखाने हैं तो कारखाने से धुआं भी निकलता है काफ़ी ज़्यादा, ठीक है, जिससे कि हमारा जो पर्यावरण है वह प्रदूषित होता है। तो दूसरी चीज़ है कि जहाँ कारखाने होंगे वहाँ पर धुआं भी बहुत ज़्यादा होता है और इस धुएं की वजह से, इस प्रदूषण की वजह से उसके आसपास का जो पर्यावरण होता है कारखाने के आसपास का, वह काफ़ी ज़्यादा प्रभावित होता है। ठीक है, इसके अलावा जो आपका दूसरा विकल्प है राजमार्ग, तो राजमार्ग जो है सड़कें होती हैं, तो सड़क यहाँ पर यह, यह निर्भर करता है कि वहाँ पर कितनी गाड़ियाँ, कितनी व्हीकल्स चल रही हैं। ठीक है, लेकिन तो वहाँ पर भी शोर और धुआँ होता ही है, क्योंकि राजमार्ग पर भी क्या होंगी, हमारे वाहन चलेंगे अलग-अलग तरीके के, लेकिन यहाँ पर जो शोर और धुआँ है वह कारखाने की बजाय कम होते हैं। ठीक है, इसके अलावा सड़क पर, तो अगर कोई सामान्य सड़क है तो वहां पर भी उतना ज़्यादा शोर और धुआं नहीं होगा जितना कि राजमार्ग पर होगा, लेकिन राजमार्ग से भी ज़्यादा जो शोर और धुआं होता है वह कारखाने से निकलता है। ठीक है, चौथा आपका विकल्प है भट्टी के पास, तो भट्टी से भी शोर और धुआं काफ़ी ज़्यादा होता है। ठीक है, तो अगर हम इन सबको आपस में इनकी तुलना करेंगे तो हमें, हम पाएंगे कि शोर और धुआं इन सभी से निकलता है, लेकिन जो सबसे ज़्यादा निकलता है वह है कारखाने से। ठीक है, तो आपका सही उत्तर हो जाएगा विकल्प एक, कारखाने के पास। ठीक है, धन्यवाद।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।